सो है गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे अभी Kpi green energy limited को लेकर। Kpi green energy को लेकर आज के दिन हमें मार्केट क्लोजिंग के बाद आप लोग देखोगे एक बड़ी खबर आते हुए नजर आई है। इससे पहले स्टॉक ने आज के दिन आप लोग देखोगे एक फ्रेश बाउंड वीक हाई बनाया है भाई, ठीक है, काफ़ी शानदार तेजी स्टॉक में बनी हुई है। साथ में आपने देखा होगा वन is to two ratio में कंपनी ने बोनस की भी अनाउंसमेंट कर रखी है कि वन रेशो टू में आपको बोनस देगी, प्रत्येक दो शेयर के ऊपर आपको एक शेयर बोनस के रूप में मिलेगा फ्री। तो ये कंपनी ने अनाउंसमेंट की थी भी पीछे। अभी के टाइम आप लोग देखोगे भी स्टॉक में काफ़ी शानदार मोमेंटम और आज के दिन मार्केट क्लोजिंग के बाद एक और बड़ी खबर आ गई है जिसकी वजह से कल के दिन जो स्टॉक का फिर से फोकस में रहेगा और इस स्टॉक में कल के दिन फिर आप लोग देखोगे जबरदस्त रैली की संभावना बनी हुई है। तो क्या खबर है और कैसा इंपैक्ट आएगा इस खबर का, चलिए आपको बताते हैं डिटेल में, साथ में डिस्कस करेंगे कल के क्या कुछ लेवल्स रहेंगे, क्या इस करंट लेवल के ऊपर इस स्टॉक को पकड़ना सही है या फिर नहीं है, तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं जो न्यूज़ आई है आखिरकार वो क्या है, फिर इसके लेवल और चार्ट निकालेंगे भाई। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे मार्केट क्लोजिंग के बाद, ठीक है, एक बाउंड वीक हाई बनाया स्टॉक ने आज के दिन, और उसके बाद आप लोग देखोगे मार्केट क्लोजिंग के बाद एक बड़ी खुशखबरी आ गई अभी 11 जनवरी 2024 के दिन, आज ही की तारीख में। यहाँ पर देखोगे कंपनी ने एक और न्यू ऑर्डर जो ना अभी मिला है, receiving new order of 2 megawatt solar power plant. तो आप लोग देखोगे भी ये जो कंपनी है सोलर एनर्जी के अंदर आप लोग देखोगे काम कर रही है और सोलर इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ ग्रो कर रही है। जिस प्रकार आप लोग देखोगे भी रिन्यूएबल सेक्टर के ऊपर इंडिया का फोकस है ना, उसी प्रकार बजट में आप लोग देख सकते हो कुछ ना कुछ बड़ा होगा रिन्यूएबल सेक्टर के लिए। तो इसलिए बजट से पहले स्टॉक में काफ़ी अच्छे मौके बन सकते हैं और इस स्टॉक आपको यहाँ से दो हज़ार रुपये प्लस के जो मूव है ऊपर में वो दिखा सकते हैं। तो यहाँ से कंपनी को एक और दो मेगावाट का जो अभी एक ऑर्डर मिल चुका है, जो इसकी सब्सिडरी कंपनी है उसको जो अभी ये ऑर्डर मिला K P I G Energia private limited को जो अभी ये होली ओन्ड सब्सिडरी कंपनी है इसी की, इसको ये ऑर्डर मिला है अभी। तो चलिए अब तो ये मिल गया ऑर्डर, अब देखते हैं डाटा और चार्ट वहाँ पर क्या कुछ मोमेंटम कल के बन सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी जो प्रीवियस क्लोजिंग थी इसकी चौदह सौ बासठ रुपये थी, ओपन कहाँ पर हुआ है चौदह सौ सत्तर। उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक नीचे गया अभी चौदह सौ सत्तर, यही इसका लोअर है जो ओपन हुआ। उसके बाद तो इसका जो हाई है ना आज का पंद्रह सौ तिरतालीस का है, उस भाव से जो स्टॉक है वो लगभग आप लोग देखोगे भी हमें पैंतालीस रुपये के आसपास टूटते हुए नजर आए ऊपर के भाव से। लेकिन इसको लेकर परेशान नहीं होना है। यहाँ पर आप लोग देखोगे एक सेल के लिए ऑर्डर आया हुआ है अठहत्तर क्वान्टिटी का। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप लोग देखोगे लगभग 45% के करीब डिलीवरी उठी है। साथ में एक बड़ा ऑर्डर कंपनी को मिल चुका है अभी मार्केट क्लोजिंग के बाद आई है खबर। तो इन सबको देखते हुए स्टॉक कल के दिन फिर फोकस में रहेगा और एक फ्रेश बाउंड वीक हाई बनाने के लिए तैयार हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इसका चार्ट अब।
तो यहाँ पर आप लोग देखो भी जो Kpi green energy का जो चार्ट वगैरह था, वहाँ पर भी मैंने आपको लेवल्स वगैरह बताए थे और यहाँ पर बोला था कि स्टॉक देखो हल्की फुल्की करेक्शन यहाँ पर स्टॉक ने दिखाई थी, लेकिन उसके बाद आप लोग देखो स्टॉक ने फिर से रिकवरी ली है, ठीक है, और पंद्रह सौ रुपये तक जो स्टॉक ऊपर में हमें जाते हुए नजर आया है। ऐसे में आप लोग देखोगे अभी यहाँ से जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो हमारा टू हंड्रेड, टू थाउजेंड, जी हाँ, दो हज़ार रुपये का रहेगा और दो हज़ार रुपये तक जो स्टॉक है वो हमें यहाँ से उछलते हुए नज़र आ सकता है। अभी टाइम पंद्रह सौ के आसपास है, तो यहाँ से जो सपोर्ट रहेगा चौदह सौ सात रुपये का सपोर्ट है नीचे में, ठीक है। अगर इसके ऊपर में शेयर है तो यहाँ पर बने रहिए भी बजट से पहले, और अगर इसके नीचे में आता है थोड़ा वो जो प्रॉफिट आपको मिला वो लेकर एक बार एग्जिट भी कर सकते हो भी, अदरवाइज इसके ऊपर में है तो स्टॉक जैसा वैसा इसको पकड़ के बैठे रहिए, ठीक है, सबसे बेस्ट तो यही है। अदरवाइज आप लोग देखोगे अगर छोटा मोटा रिस्क ले रहे हो तो चौदह सौ सात रुपये का नीचे में जो एसएल वगैरह वो पकड़ के चल सकते हो, और इसके ऊपर में शेयर रहेगा, अभी इसमें कोई दो राय नहीं है, और हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग आती है तो उसको लेकर परेशान नहीं होना है, स्टॉक में फिर से अच्छी खासी रिकवरी बनती है। तो ये स्टॉक जो है अभी बार बार आपको ऐसे मोमेंटम दिखाते हुए नजर आए, अच्छी खासी जो रैली है वो स्टॉक ने इसी प्रकार जो है अभी अचीव की है यहाँ से, ठीक है, और वो आपके सामने भी किस प्रकार जो स्टॉक है वो ऊपर की तरफ पहुँचा है। और अभी के लिए जो है इसका टारगेट सीधा दो हज़ार रुपये के आसपास जाने का है, और इसके अलावा कोई और अपडेट आएगी रिजल्ट वगैरह वो आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तो कल के लिए स्टॉक बिल्कुल पॉजिटिव है, साढ़े पंद्रह सौ रुपये तक के जो मूव है स्टॉक में बन सकते हैं। अगर स्टॉक आप लोग देखोगे पंद्रह सौ के आसपास ओपन हो, ठीक है, यानी कि एक पाँच दस रुपये ऊपर नीचे हो ना ओपन, तो उस सिचुएशन में आप लोग अगर इंट्राडे करना चाहो इसके अंदर तो इंट्राडे के लिए जो सपोर्ट रहेगा नीचे में तेरह सौ तिरसठ रुपये का है, ठीक है, चौदह सौ तिरसठ का, सॉरी भाई, या फिर चौदह सौ छियासी का है, ये आप पकड़ के चल सकते हो। अगर ये स्टॉक पंद्रह सौ के ऊपर में ओपन हो तो चौदह सौ छियासी का सपोर्ट और ऊपर में ये पंद्रह सौ पचास प्लस के मूव दिखा सकता है इंट्राडे में। And thank you for watching the video.